नमस्कार, स्वागत है एक बार पुनः समाधान में आप सभी का। चर्चा पुनः विद्यार्थियों पर। पिछली बार हम मूल्यों की चर्चा कर रहे थे कि मूल्य ही वास्तव में विद्यार्थी को मूल्यवान बनाते हैं, लेकिन आज कहीं ना कहीं मूल्यों की चर्चा बहुत कम हो गई है। जो चीज़ हमें मूल्यवान बनाने वाली है, जो हमें सफलता की ओर ले चलने वाली है, जिस पे देश का भविष्य केंद्रित है, आधारित है, उस पर तो चर्चा अवश्य होनी चाहिए। ये चर्चा हुई थी कि किस प्रकार से एजुकेशन सिस्टम में इस चीज़ को शामिल किया जाए, लेकिन जब तक ये बात एजुकेशन सिस्टम में नहीं आ रही है तब तक व्यक्तिगत रूप से तो ज़रूर हम मूल्यों पर ध्यान दें और पेरेंट्स इस बात पर भी अवश्य ध्यान दें कि अपने बच्चों के अंदर मूल्यों का बीजारोपण बचपन से शुरू करें। ये चर्चा हमारी चल रही थी, बहुत सुंदर चर्चा है क्योंकि इस पर ही हम विद्यार्थियों का भी भविष्य और देश का भविष्य भी अ, आधारित है और इसी बात को लेकर के किसी भी भ- देश का भविष्य निश्चित रूप से सुनहरा हो सकता है। तो आज पुनः हम इस चर्चा को भ्राता जी के साथ बढ़ाएँगे। हमारे साथ स्टूडियो में विराजमान हैं आदरणीय Rajyogi Surya भाई जी। भ्राता जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
भ्राता जी, जैसे हम चर्चा कर रहे थे पिछली बार भी मूल्यों की, कि मूल्यों की कहीं आजकल चर्चा नहीं हो रही है, जितनी आवश्यकता इसकी आज के दौर में हो गई है उस कंपैरिजन में उसकी चर्चाएँ भी नहीं हैं और साथ ही लोग इसके प्रति अवेयर भी नहीं हैं। तो क्या लगता है कि कैसे विद्यार्थी वर्ग इन चीज़ों की ओर ध्यान दे या किन-किन मूल्यों की ओर ध्यान दे ताकि उसका जीवन सफलता की ओर आगे बढ़े?
हाँ बिल्कुल, विद्यालयों में भी ऐसा वातावरण सभी को क्रिएट करना ही चाहिए और घरों में भी।
जी।
घर का वातावरण भी ऐसा हो जो खुशहाली से भरपूर हो, हल्कापन भी हो वहाँ, वातावरण में टेंशन ना हो, एक प्रेशर ना हो।
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
और इसके लिए जिम्मेदार हैं बड़े लोग, चाहे माता पिता या उनके माता पिता या और बड़े लोग, कि वो किसी भी छोटी छोटी बात को तूल देकर वातावरण को हैवी ना कर दे घर में।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो इससे बच्चों में जो सीखने की इच्छा है, सीखने की जो उनकी बुद्धि की कैपेबिलिटी है, वो कायम रहेगी।
जी। हम्म, हम्म। जी।
क्योंकि अगर एक प्रेशर रहता है ना सदा ही, तो उनकी बुद्धि जैसे दबी दबी कुछ और सीखने के लिए अब तैयार नहीं, उसमें विचार ही नहीं आएँगे कुछ भी।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
किसी भी देश की असली संपत्ति उसके देशवासियों का चरित्र ही है।
हम्म, हम्म। जी।
जैसे हम भारत माता के नारे लगाते हैं, भारत की महानताओं के गीत गाते हैं, बहुत सारे गीत बने हैं, लेकिन वो गीत भारत की धरती के थोड़ा ही हैं, भारतवासियों के हैं।
हम्म, हम्म। जी। सपूतों के हैं।
तो जितने चरित्रवान, निर्भीक, बुद्धिमान, आज्ञाकारी, पवित्र दृष्टिकोण रखने वाले, सरल चित्त, हर समस्या को सहन करने वाले, इन मूल्यों को जितना बच्चे लेकर चलेंगे तो ये भविष्य की नींव बनेंगे और इन पे आधारित उनकी जीवन की इमारत सचमुच इतनी सुदृढ़ होगी।
हम्म, हम्म। जी। हुँ, हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
मेरा ये भी लक्ष्य होता है कहने का कि जब वो एजुकेशन पूरी करके एक कर्म क्षेत्र में पहुंचेंगे, किसी भी जॉब पर जाएँगे, वो अच्छे इंजीनियर बनेंगे या मेडिकल फील्ड में जाएँगे या एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज उनकी जिम्मेदारी होगी, वो लोगों के काम करेंगे, तो उस समय ये जो उनकी वैल्यूज हैं, ये चाहे मैं कहूँ उनकी प्रसिद्धि का आधार बनेगी, उनकी प्रमोशन का आधार बनेगी, उन इसी कारण से वो सम्मान अर्जित करेंगे।
जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी। मतलब वो केवल विद्यार्जन ना करें, लेकिन एक अच्छे इंसान बनें।
हाँ,
तो विद्यार्थी काल केवल पढ़ने-लिखने के लिए ही नहीं है, केवल इन्फॉर्मेशन के लिए नहीं है, लेकिन एक अच्छा इंसान बने और अच्छा इंसान बनाएँगे ये मूल्य, जिसकी चर्चा पहले भी भ्राता जी हम लोग कर आए हैं कि केवल क्वालिफ़िकेशन नहीं लेकिन क्वालिटीज़ भी डेवलप हों, केवल शिक्षित ही ना हों, लेकिन वो दीक्षित भी हों, तो इन मूल्यों की कहीं-कहीं आवश्यकता है।
इंसान भी बने। हाँ, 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 मूल्य, हाँ, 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 हाँ।
लेकिन बात भ्राता जी कई बार आ जाती है ये कि कहते हैं हिंदी में कि अकेला चना क्या भाँड़ फोड़ लेगा। तो यदि एक मैं ही सुधर जाता हूँ या एक मैं ही अपने अंदर मूल्यों को ले आता हूँ, लेकिन बाकी सब ऐसे हैं।
अकेले चने की बात है, आसमान में सूरज भी तो अकेला है, सारे संसार के तम को हर लेता है।
जी। बिल्कुल। जी।
रात्रि में पूर्णिमा का चंद्रमा भी तो अकेला होता है, क्या सबके मन को आकर्षित करता है।
हुँ, हुँ। जी।
महात्मा गांधी भी तो अकेले थे, अकेला ही व्यक्ति तो संगठन तैयार करता है।
हुँ, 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 हुँ। जी।
क्या स्वामी विवेकानंद ने सोचा था वो अकेला है वो क्या करेगा?
हुँ।
देश की स्थिति बहुत दयनीय थी, मैं तो समझता हूँ, जानता हूँ ना, एजुकेशन थी, गरीबी बहुत ज्यादा हो गई थी, एडमिनिस्ट्रेशन जो अंग्रेजों का था वो एक आताई जैसा था, टॉर्चर कर रहे थे, किसी को एजुकेट नहीं करने देते थे, किसी को आगे नहीं बढ़ने देते थे।
हुँ, हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ, हुँ। जी। हुँ। जी।
उसने ये दुर्दशा सबकी देखी थी।
जी।
तो अकेला ही व्यक्ति चला ना, अकेला व्यक्ति चलता है तो उसके पीछे चलने वाले बहुत आ जाते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। एक कारवाँ बनता चला जाता है, मतलब हम शुरुआत तो करें अपनी तरफ से।
हाँ, शुरुआत करें। इसलिए अगर किसी क्लास में 50 में से 5 विद्यार्थी भी मूल्यवान बनने का, चरित्रवान बनने का संकल्प कर लें, भले लोग उनकी हंसी मजाक उड़ाएंगे कि हाँ चले हैं ईमानदार बनने, भूखे मरेंगे, हाँ उठाई है सत्य की बात, आज सत्य कहाँ चलता है, झूठ का राज्य है, झूठे जो हैं वही आगे बढ़ रहे हैं, तुम तो पीछे रह जाओगे।
हुँ, हुँ। हुँ। जी। हुँ। जी, जी। हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ।
कमेंट्स होंगे, अच्छी बातों पे कमेंट्स होते हैं, लेकिन अगर मनुष्य पाप करने से नहीं डर रहा है तो वो अच्छे कार्य करने से अच्छे गुण जीवन में धारण करने से भी क्यों डरे?
जी। हुँ, हुँ। जी।
तो हम इस बात को हटा दें कि अकेला क्या करेगा, अकेला ही संसार को दिशा दे सकता है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल। बिल्कुल, यदि कुछ लोग ये ठान लें, विद्यार्थी वर्ग ही मान लीजिए ये ठान ले कि नहीं हमें अच्छाइयों को जीवन में लाना ही है, चाहे सामाजिक परिवेश, परिस्थितियाँ कैसी भी हों, तो निश्चित रूप से स्थितियाँ बदलेंगी, लेकिन शुरुआत करने वालों की आवश्यकता है। तो हम मूल्यों को इस रूप में शुरू कर सकते हैं।
हाँ।
भ्राता जी ये भी देखा जाता है ना अ, जहाँ तक एक नकारात्मकता की बात आती है, वो ये कि जब अ, चारों तरफ जैसे हमने कहा कि एक नहीं भ्रष्टाचार का एक माहौल है, जो आजकल का एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है और स्कूलों में ये पढ़ाया जाता है और स्कूलों में अब बच्चों को ये सुना जाता है कि हम पढ़ाया करते थे कि भई honesty is the best policy. लेकिन अब जब ये बात कही जाती है तो बहुत दबी ज़ुबान में कही जाती है, क्योंकि बात जैसे आपने कही कि कौन ईमानदार है और ईमानदारी से क्या तुम प्राप्त कर लोगे, आजकल तो शॉर्टकट का मार्ग है। तो ये शॉर्टकट के माध्यम से चाहे एजुकेशन में हो, चाहे अन्य क्षेत्रों में हो, वो सफलता प्राप्त करना चाहता है। तो ये कहाँ तक सही है और ये कहाँ तक आनंद दे पाता है व्यक्ति को?
देखिए, यही है कि संसार में पिछले 20-30 सालों में एक चीज मनुष्य के अंदर बहुत बढ़ गई है और वो है लोभ।
जी। जी।
और इसका कारण विज्ञान की प्रगति से भी जुड़ा है कि विज्ञान ने इतनी चीजें बाजार में ला दी हैं कि हर व्यक्ति को पैसे की अत्यधिक आवश्यकता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
अब पैसा वो कैसे कमाए ये वो सोचता नहीं, money is everything, on any cost he has to make money.
ji. Right.
तो इसके लिए वो सभी मूल्यों को ताक पे रख देता है। वो देखता है फलाना व्यक्ति भी धनवान बना तो समाज में उसकी वैल्यू हो गई, है वो भ्रष्ट, है वो पापी, उसमें दुर्गुणों के बोरियाँ भरी हुई हैं, लेकिन धनवान है इसलिए प्रेसिडेंट बना दिया गया, फलानी ऑर्गेनाइजेशन का उसको अध्यक्ष बना दिया गया, उसको सेक्रेटरी बना दिया गया।
हुँ। जी। बहुत। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी।
अरे भाई पैसे की वैल्यू है। तो ये जो एक समाज ने एक रुख अख्तियार किया है कि जिसके पास धन है वही वीआईपी है, जो बुद्धिमान हैं, जो बहुत शिक्षित हैं, बेचारे गरीब हैं, उनकी कहीं पूछ नहीं है।
बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी। बिल्कुल।
इन चीजों ने भी कहीं ना कहीं मूल्यों के प्रति मनुष्य के आकर्षण को समाप्त किया है।
कम कर दिया है। जी।
लेकिन अगर हम करप्शन की और धन की बढ़ोतरी की देखें तो ये देखने में आ रहा है करप्ट लोग तो थोड़े ही होते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
मान लो नेताओं की चर्चा हुई तो दो चार नेताओं की बात हुई, बदनाम हो गए सारे के सारे, और एक लहर ऐसी फैल गई कि यही सब कुछ चलता है।
जी। जी। जी।
आ, कौन बिल्ली को घंटी कौन बांधे बिल्ली के गले में, तो सब उसमें रम गए।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन देखिए वो लोग जेल में गए, समाज में उनकी बदनामी बहुत हो गई।
जी।
और फिर एक इस सृष्टि का एक सुंदर सा सिद्धांत है कि गलत तरीकों से कमाया गया धन कभी भी सुखदाई नहीं होता।
हुँ। जी। हुँ। जी।
मेरे को जब मैं ये बात लोगों को बताता हूँ, प्रैक्टिकल बात सुनाऊं, तो कोई माता पिता मेरे पास आए और कहा हमारे बच्चे बिल्कुल मानते नहीं, बिगड़ते जा रहे हैं।
हुँ, हुँ। जी।
तो मैंने उनसे बहुत सारी बात की, फिर मैंने उनको ये सिद्धांत बताया कि देखो बुरा न मानना, पर आप विचार जरूर करना इस बात का कि बुरे धन से अगर धन कमाया जाता है तो उस धन से जिन बच्चों की पालना होगी वो न चरित्रवान होंगे न आपको सुख देंगे।
हुँ, हुँ। जी। हुँ। जी। हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये बात सुन के दोनों ही शांत हो गए।
जी। हुँ।
मैंने कहा शांत क्यों हो गए?
जी।
कि बस यही बात हुई है, हमारा धन पवित्र धन नहीं है।
हुँ, हुँ। जी।
तो इस बात, इस सत्य सिद्धांत को भी हमारे विद्यार्थियों को अपने अंतर मन में अभी से समा लेना चाहिए कि ईमानदारी से जो धन कमाया जाएगा वो जीवन को बहुत सुख देगा, उससे हमारी प्रोग्रेस बहुत होगी, उससे जीवन में संतुष्टि बहुत होगी और हमारा धन शारीरिक बीमारियों पे खर्च नहीं होगा।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी। बहुत ही सूक्ष्म बात कही है भ्राता जी आपने, ना केवल ये विद्यार्थियों के लिए है लेकिन सभी के लिए है कि यदि हम धन जिस प्रकार से कमा रहे हैं, यदि उसका तरीका गलत है, तो कहीं न कहीं उसका प्रभाव हमारे बच्चों पर भी दिखाई देगा, हमारे परिवार पर भी दिखाई देगा, हमारे भविष्य पे दिखाई देगा और साथ ही गलत तरीके से ही वो धन बाहर भी चला जाएगा।
हाँ, बड़ों के लिए भी
ये एक बहुत सुंदर बात आपने कही।
चला जाएगा।
भ्राता जी, विद्यार्थी वर्ग की बात है, तो विद्यार्थी अपने जीवन में किस प्रकार सफल होने के लिए मूल्यों को अपनाए और कौन-कौन से मूल्यों पर विशेष करके वो ध्यान दे?
हाँ देखिए, बहुत अच्छी बात है और विद्यार्थी जो अपने भविष्य को बहुत गोल्डन बनाना चाहते हैं, जो चाहते हैं उनका समाज में भी नाम हो, उनके माँ बाप भी उनके परफॉर्मेंस को देखकर अपने को गौरवान्वित अनुभव करें और देश भी कहीं ना कहीं उन पर गर्व करे, तो सफलता के मार्ग पर चलने के लिए जैसे हम पहले से सूक्ष्म चर्चा करते आ रहे हैं कि हमारी इनर पावर्स का बहुत अच्छा होना आवश्यक है, उससे जुड़ी हुई हैं कुछ वैल्यूज, जैसे बहुत संतुष्ट रहकर जीवन जीना, बहुत सहनशील बनकर जीवन जीना, बहुत एकाग्रचित्त होकर जीवन जीना, संयमित रहकर जीवन जीना और किसी हद तक सत्यता को अपने जीवन में अपनाना, अपने बोल को विषैला न करना, अपनी वाणी को मधुर रखना, अपने संबंधों में तीन चीजें, प्यार, सम्मान और सहयोग रखना।
जी। हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी। जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। जी।
ऐसे ही निर्भय होना बहुत ज्यादा, अपने मनोबल को ऐसा दृढ़ रखना, अपने अंदर ऐसी दृढ़ता लाना ताकि कोई भी समस्या सामने आ जाए जिसे हमें फेस करना पड़े तो हम नर्वस न हो जाएं, हम सब कुछ भूल न जाएं।
हुँ, हुँ। जी। जी। हुँ, हुँ।
तो ऐसे ही जीवन को बहुत सरलता पूर्वक जीना, ईगो लेस होना, अपने क्रोध को बिल्कुल कम करते चलना, कहीं भी समा अपने अंदर ईर्ष्या द्वेष को स्थान ही न देना, घृणा भाव से सदा मुक्त रखना, सुंदर विचार, आदर्श।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ। एक बहुत सुंदर आदर्श आपने एक रखा है भ्राता जी कि ऐसा हो विद्यार्थी और इन इन वैल्यूज़ को अपने जीवन में लाएँ।
हाँ। हो।
अ, लेकिन इसका सोर्स क्या हो?
हाँ।
अब ये होता है जैसे हमारी चर्चा अ, जहाँ पहुँचती है बार-बार वो यही कि आस-पास जब चारों तरफ का वातावरण ऐसा हो कि कहीं ये सोर्स दिखाई ना दे रहा हो, चाहे वो मीडिया की बात आप देख लें, न्यूज़पेपर या टेलीविज़न जैसे ही हम ओपन करते हैं, हिंसात्मक बातें, एक्सीडेंट की बातें, अन्य बातें तो सभी होती हैं दुनियावी, लेकिन ये जो मूल बातें हैं, मूल्यों की बातें हैं, शिक्षा की बातें हैं, वो कहीं भी दिखाई नहीं देता। तो एक विद्यार्थी से हम कैसे अपेक्षा रखें कि इन सब चीज़ों को वो धारण करे और यदि करे तो कहाँ से करे?
कैसे करे?
जी।
हाँ यही बात है और यही सीखना और सिखाना परम आवश्यक है, क्योंकि जो भी उपदेश करने वाले, अच्छी बात सिखाने वाले, वो ये तो कह देंगे क्रोध न करो, क्रोध बहुत बुरा है, इससे विवेक शक्ति नष्ट होती है, गीता में ये कहा, फलाने ने कहा, लेकिन क्रोध करें कैसे ना?
हुँ, हुँ। जी। बिल्कुल। जी। हुँ। जी।
क्रोध तो आता है, सिचुएशन ऐसी सामने आ जाती हैं कि मनुष्य को क्रोध आता है।
हुँ। जी। बिल्कुल।
ऐसे ही भय भी हो जाता है मनुष्य को, सत्यता का मार्ग पर भी चलना उसके लिए बहुत कठिन हो जाता है।
हुँ। कठिन हो जाता है, जी।
वो देखता है सत्य का मार्ग तो कांटों से भरा हुआ है, जो झूठ का मार्ग है वो साफ है, उस पर हम दौड़ सकते हैं, सत्य के मार्ग पे तो हम कहीं भी नहीं पहुंचेंगे।
बिल्कुल। हुँ। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो मेरे पास ऐसे कुछ बहुत अच्छे इसके अनुभव हैं जिसके आधार से हम अपने इन सद्गुणों का, इन वैल्यूज का जीवन में समावेश कर सकते हैं।
हुँ, हुँ। जी।
देखिए, सिंपल सी बात है कि ये गुण हमारे अंदर थे और अब भी हैं, चाहे उनकी इंटेंसिटी कम हो गई हो।
जी।
ऐसा नहीं कि प्रेम आज मनुष्य के पास नहीं है, है, उसकी परसेंटेज कम हो गई है।
हुँ, हुँ। हुँ। जी।
ऐसा भी नहीं कि शांति उसके पास नहीं है, निर्भयता उसके पास नहीं है, सत्यता उसके पास नहीं है, सहयोग देने की भावना, सम्मान करने का संस्कार उसके पास, ये सब हैं, थोड़े रह गए हैं, लेकिन ये हमारे पास फुल परसेंटेज में थे।
हुँ, हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
अभी वो नष्ट हुए हैं, कुछ को हमने दबा दिया है।
हुँ।
समाज के परिवेश ने लोगों को देखकर, जैसे हम चर्चा कर रहे थे कि भाई इसकी जरूरत नहीं, कौन ऐसा कर रहा है, हमने उस पर ध्यान नहीं दिया।
जी, जी। हुँ।
वो जैसे बीज होता है, उसको धूप न दो, पानी न दो, अच्छी मिट्टी में न लगाओ तो विकसित नहीं होगा, नष्ट हो जाएगा, सड़ जाएगा।
हुँ, विकसित नहीं हो पाता। जी, जी, जी।
तो ये जो सद्गुणों के बीज थे हमारे अंदर, क्योंकि हमने इनका विकास नहीं किया, इन पे कुछ चिंतन नहीं किया, इनके बारे में समाज में हमारे गुरुजनों ने, शिक्षकों ने किस तरह का प्रकाश मनु बच्चों को नहीं दिया, तो ये भी जैसे लोप जैसे हो गए, लेकिन वो हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
अब हमें उन्हें जगाना है।
जी।
तो जगाने के कई तरीके हो सकते हैं।
हुँ, हुँ।
एक, उस उस वैल्यू पर चिंतन करना। जैसे मान लो क्लास ही चल रही है तो एक पीरियड दे दिया गया और आज्ञाकारिता पर जो टीचर आया वो बच्चों को अच्छी तरह उदाहरण दे देकर समझा रहा है, जैसा हम लोगों ने टच the light में किया तो देखा कि बच्चे उसको समझ रहे हैं और वो रियलाइज कर रहे हैं हमें आज्ञाकारी होना चाहिए।
जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी। वो समझाएँ उन्हें। जी। बिल्कुल। हुँ, हुँ।
एक बहुत अच्छी बात बताते थे, हम अपने बड़ों की आज्ञा नहीं मानेंगे तो आगे चल के हमारी आज्ञा कौन मानेगा?
बिल्कुल। जी। हुँ। बिल्कुल।
बच्चों को अपील किया कि हम भी तो चाहते हैं हमारे छोटे हमारी बात माने, लेकिन हम ही अपने बड़ों की नहीं मान रहे तो हमारी कौन मानेगा?
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ। बिल्कुल।
तो हमने देखा कि एक तरीका ये कि जो चीज छुप गई है, जो गुण दब गए हैं, जो प्राय नष्ट होने को हैं बीज, उन्हें फिर से जागृत किया जाए, उनकी चर्चा की जाए, हाँ
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ। जी। उनकी चर्चा की जाए, बच्चों के अंदर उसकी अवेयरनेस लाई जाए और साथ ही उन्हें ये रियलाइज़ कराया जाए कि कितना इम्पोर्टेंट है।
दी जाए।
जी।
दूसरी एक बहुत अच्छी चीज जो बहुत लोग नहीं जानते, लेकिन मैं इसकी जानकारी देना चाहूंगा, ये हमारा परम कर्तव्य है।
जी।
हमारे सबके अंदर देवत्व विद्यमान है, चाहे वो छोटे हों या बड़े हों।
हुँ।
कहीं एक छोटा बच्चा भी अगर झूठ बोलता है तो झूठ बोलने के बाद वो पाता है कि उसकी खुशी नष्ट हो गई, क्योंकि उसकी अंतर मन, उसकी इनर कॉन्शियसनेस उसको धिक्कार रही है कि गलत, यू आर रॉन्ग, झूठ क्यों बोला।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी। हुँ।
तो कहीं ना कहीं प्योरिटी, देवत्व, ये सारे सद्गुण, ये मॉरल वैल्यूज हमारे अंदर हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
तो हम इस चीज को पहचान लें। बहुत अच्छा एक चिंतन मैं दे रहा हूं सवेरे के लिए जो हमें करना है।
जी।
हम सभी देवों की संतान हैं, हम सभी भगवान के बच्चे हैं।
हुँ।
तो जैसे हमने बात की थी शेर का बच्चा शेर, भगवान के बच्चे हम हैं, तो भगवान के बहुत सारे गुण, उसकी क्वालिटीज हमारे अंदर हैं।
जी। हुँ। जी, जी।
अगर हम इस अवेयरनेस को रोज सवेरे सवेरे अपने को देंगे, याद दिलाएंगे, तुम तो भगवान के बच्चे हो, वो तो शांति का सागर है, तुम्हारे पास भी शांति है, वो तो परम सत्य है, तुम्हारे पास भी सत्य की शक्ति है, वो भगवान होते हुए संपूर्ण निरहंकारी है, तुम अहंकारी क्यों?
हुँ, हुँ। हुँ। जी। हुँ, हुँ। बिल्कुल। जी। हुँ। हुँ।
तुम्हारा परम पिता प्यार का सागर है, तुम्हारे पास भी असीम प्यार समाया हुआ है।
जी, जी।
ये अवेयरनेस होते होते ये सब सद्गुण एक्टिव हो जाएंगे, जीवन में आने लगेंगे।
हुँ। जी। जी, तो ये दूसरा तरीका आपने बताया बहुत सुंदर भ्राता जी कि हम उस परम सत्य की संतान हैं, तो हमारे अंदर भी सत्यता है, शांति है, शक्ति है और वो तमाम चीज़ें जो उसके पास है वही हमारे अंदर भी है।
दूसरा तरीका,
तो सुबह-सुबह आपने विशेष एम्फसाइज़ किया और पहले भी आपने सुबह ही कहा था, केवल सुबह ही या दिन में कभी भी इस चिंतन को अपने अंदर लाया जा सकता है?
हाँ देखिए, शुरुआत तो हमें सुबह से ही करनी चाहिए, क्योंकि सुबह हमारा विवेक बिल्कुल शांत होता है, हमारी बुद्धि शांत होती है, तो वो नई चीज ग्रहण करने के लिए तैयार रहती है।
जी। हुँ, हुँ। जी।
और सारा दिन हमने उसमें बहुत कुछ भर लिया है तो उसमें स्पेस भी कम हो गया, और जो चीज हमने देखी, जो सुनी, जो व्यवहार में आई, उसका इफेक्ट भी कहीं ना कहीं हमारे ब्रेन पर पड़ता रहता है।
हुँ, हुँ। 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 ज़्यादा रहेगा। जी, जी।
तो नई चीजों को कभी-कभी हम बिल्कुल सटिल लेवल पर रिजेक्ट भी करते रहते हैं कि नहीं, ये नहीं।
हुँ, हुँ, हुँ। जी।
बाहरी रूप से हमें पता नहीं चलता और अंदर ही अंदर हमारा सबकॉन्शियस माइंड, हमारी इनर कॉन्शियंस उसको रिजेक्ट कर देती है, नो ये नहीं, ये ठीक नहीं है।
हुँ। जी। राइट। तो दूसरी च- अ, बात जो भ्राता जी आपने कही, सुबह हम विशेष करके इस प्रकार का चिंतन करें, और क्या तरीके हो सकते हैं?
और इसी तरह सुबह और भी चिंतन हमें करना है।
जी। हुँ, हुँ।
देखिए, हमारे भारत में तो <clears throat> हम अपने पूर्वजों के बारे में सुनते ही रहते हैं, हमारे यहाँ ग्रंथ भी हैं, धार्मिक ग्रंथ भी हैं, ऋषि मुनियों को हमारे पूर्वज माना जाता है, लेकिन हम उससे भी आगे चलें, उसे पीछे लौटें थोड़ा कि हमारे पूर्वज तो वास्तव में देवता थे, हम देवों की संतान भी हैं।
जी। जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ।
भारत में तो 33 करोड़ देवी देवताओं की चर्चा है ही, तो वो कहाँ गए आज?
जी।
वो सब एक्चुअली यही हैं, उनका जो लेवल है वो नीचे उतर आया है।
हुँ। हुँ।
तो अगर हम सवेरे उठ के ये भी याद करेंगे कि हम मंदिरों में जाके देवताओं के आगे हाथ तो जोड़ रहे हैं, नमन तो कर रहे हैं, अपना सम्मान और श्रद्धा तो उन पर अर्पित कर रहे हैं, लेकिन हम तो उनके वंशज हैं, वो और हम जुड़े हुए हैं, तो उनके भी वो देवत्व के गुण वो हमारे अंदर हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। बिल्कुल। हमारे अंदर हैं। जी।
इसको याद करने से वो फिर से एक्टिव होने लगेंगे, इमर्ज होने लगेंगे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो मैं यही कहूँगा कि एक सुंदर चिंतन अगर सवेरे उठकर हम कर लें, और बच्चों के पास अगर सवेरे समय न बचता हो, वो तैयार हों, जल्दी जल्दी करें, स्कूल जाना है, तो वो दिन में भी चिंतन कर सकते हैं, रात को सोने से पहले भी कर सकते हैं।
जी। करें। हुँ। जी, जी, जी। बिल्कुल। क्योंकि भ्राता जी ये चिंतन तो ऐसा है जो कहीं न कहीं प्रभाव अवश्य डालेगा, क्योंकि विचारों में यदि श्रेष्ठता है, विचार यदि सुंदर हैं, तो निश्चित रूप से उसकी वाणी में भी और उसके कर्म में भी इसका प्रभाव दिखाई तो देगा ही देगा।
बिल्कुल, विचार जितने सुंदर होंगे जीवन उतना ही सुंदर होगा।
जी। जी।
इसलिए विद्यार्थियों को विशेष रूप से ये ट्रेनिंग दी जाए, ये टीचिंग दी जाए कि उनके ये विचार गलत हैं और उनके ये विचार होने चाहिए।
हुँ, हुँ। जी।
दोनों की अवेयरनेस जरूरी है, क्योंकि बच्चे होने के कारण उन्हें ये पता भी नहीं चलता कि वो गलत सोच के आ रहे हैं, तो उसकी भी अवेयरनेस हो, तुम जो ये सोच रहे हो इसका परिणाम भविष्य पर आएगा।
हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी।
जैसा हम पहले से चर्चा कर रहे हैं, और मैं चाहता हूं वो बात हम बार-बार अपने श्रोताओं को, दर्शकों को कहें कि हमारा जो चिंतन है वो हमारे भविष्य पर सीधा प्रभाव डालता है।
हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी।
इसलिए ये रख लें कि जितना हम पॉजिटिव होंगे, जितने हमारे विचार मोस्ट एलिवेटेड होंगे, उच्च विचार होंगे, भविष्य सुंदर होगा।
हुँ। उतना हमारा भविष्य श्रेष्ठ होगा।
हम एंजॉय करेंगे अपनी लाइफ को, लाइफ स्ट्रगल नहीं होगा।
जी। बहुत
जो लोग कह देते हैं लाइफ is a struggle, स्ट्रगल नहीं, life will become an enjoyment.
जी। hmm, हुँ, हुँ, हुँ। जी। बहुत सुंदर। एक सुंदर बात कही आपने भ्राता जी कि कहीं न कहीं हमारे मूल्यों के साथ हमारे विचार भी जुड़े हुए हैं और इसकी चर्चा विद्यालयों में भी होनी चाहिए, परिवार में भी होनी चाहिए ताकि इसकी अवेयरनेस बच्चों में आए, इसके मूल्य को वो समझें। और दूसरा जो आपने बहुत सुंदर अभ्यास बताया कि हम परम शक्ति की संतान हैं और साथ ही देवत्व हमारे अंदर रहा है और हम देवों के वंशज हैं, तो ये कहीं न कहीं हमारे अंदर गुण है। ये चिंतन उनके अंदर इन चीज़ों को विकसित करेगा और ये जो एक मूल्यहीनता दिखाई दे रही है वो दूर होती चली जाएगी।
गुणों से बच्चों की एकाग्रता भी बहुत ज्यादा रिलेटेड है, क्योंकि जब जीवन में मूल्यों की कमी होती है तो मन बहुत भटकता है, और मन जब भटकता है तो बुद्धि की एकाग्रता नष्ट होने लगती है।
जी। हुँ, हुँ। जी।
अब वो बैठे तो होंगे क्लास में, टीचर उन्हें कुछ पढ़ा रहा होगा, लेकिन उनके मन में कुछ और चल रही होगी शरारत, इधर की उधर की, तो एकाग्रता पूरी तरह भंग होती नजर आएगी।
राइट। हुँ, हुँ। हुँ। राइट, राइट। जी।
टीचर को महसूस होगा कि ये यहाँ नहीं है, ये कहीं और कुछ सोच रहे हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
इसलिए निर्मल प्रेम, एक दूसरे में सद्भावना, एक दूसरे की बात को सम्मान देना और विशेष रूप से अच्छे बोल बोलना, लड़ाई झगड़ा से मुक्त रहना, अपनी बात पे अड़े न रहना, क्रोध और अहंकार से बचना, ये मूल्य हमेशा ही मनुष्य की विवेक शक्ति का विकास करेंगे, उसकी एकाग्रता को बढ़ाएँगे और तब उसकी मेमोरी पावर भी इतनी स्ट्रांग रहेगी कि उसे बहुत मेहनत नहीं करनी पड़ेगी।
जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ। हुँ, हुँ। जी। एक बहुत अच्छी चीज़ आपने अ, आपने जोड़ी है भ्राता जी, जिससे हमारे अ, बहुत सारे श्रोताओं तक और दर्शकों तक हम पहुँचाना ही चाहेंगे कि मूल्यों का संबंध कहीं न कहीं हमारी एकाग्रता के साथ भी है। ये सारे मूल्य तो अपने वो जीवन में लाए हैं जो उसके जीवन को मूल्यवान बनाएँगे, लेकिन ये सभी चीज़ें उसके जीवन की सफलता के लिए, उसकी एकाग्रता के लिए बहुत-बहुत इम्पोर्टेंट है। आज की चर्चा बहुत ही सुंदर रही भ्राता जी और आपने बहुत सुंदर-सुंदर बातों पर, सूक्ष्म बातों पर प्रकाश डाला है। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मित्रों, आपने देखा विद्यार्थी वर्ग जिसका जीवन वास्तव में आगे आने वाले समाज के लिए, देश के लिए बहुत ही मूल्यवान है, उसके जीवन में यदि मूल्य होंगे तो निश्चित रूप से देश का भविष्य भी बहुत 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 मूल्यवान होगा। और मूल्यों का कहीं ना कहीं संबंध हमारी एकाग्रता के साथ भी है और जितनी एकाग्रता होगी, जितने जीवन में मूल्य होंगे, उतना ही हमारा जीवन सफल होगा। तो हम आगे अपनी चर्चा को इस पर जारी रखेंगे कि कैसे मूल्यों से हमारे जीवन में एकाग्रता आती है और कैसे एकाग्रता हमें सफलता की ओर ले चलती है। आज के लिए बस इतना ही, दीजिए इजाजत अपने।